दोस्तों, ये दो मोर काफ़ी देर से आगे पीछे घूम रहे हैं और पता नहीं क्यों ये एक दूसरे पर हमला करने को तत्पर हैं। और इनके पास ना कोई दूसरा कोई पक्षी है, ना कोई मोरनी है, ना कोई तीसरा मोर है। लेकिन मैं इनको काफ़ी देर से वॉच कर रहा था कि ये क्यों एक दूसरे पर इतना खुंदक खाए हुए हैं और मौका मिलते ही बहुत बड़ी जंप मारते हैं और अपने पैरों से सीने पे वार करते हैं। मुझे ये समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा है और गुस्से में कभी-कभी पंख भी फैलाते हैं और वो गुस्सा इनका साफ दिखाई दे रहा है, लेकिन दूसरा मोर हार भी हार मानने को तैयार नहीं है। ये कुछ समझ से परे मैं इनको काफ़ी कुछ समझने की कोशिश भी कर रहा हूँ और काफ़ी समझ भी चुका हूँ, क्योंकि आजकल इनका एक तो मैटिंग समय है, इस समय जो है ये काफ़ी गुस्से में रहते हैं और भूखे प्यासे ही ये अपने नृत्य के साथ मोरनी को अपनी ओर आकर्षित भी करते रहते हैं। लेकिन मुझे लगता है इसी वजह से इनके आपस में ये खुंदक है। देखो किस तरह ये जो है <clears throat> मौका मिलने पर वार करने को तत्पर हैं। आगे आप देखना कि जो है कैसे ये जब मार कर एक दूसरे पर वार करते हैं। देखो ये बड़े, बड़ा ही अजीबोगरीब लड़ाई है कि ये पक्षियों में बहुत कम इतनी लंबी लड़ाई देखने को मिलती है, लेकिन मोरों के बीच में वाकई बहुत लंबी लड़ाई होती है। आप देखो, ये देखो, मतलब एक तरह से कबड्डी की तरह ये इनका ये एक आपसी दुश्मनी का खेल चलता है। इसमें मुझे लगता है जो भाग जाता है वही हार हुआ मोर होता है, लेकिन यहाँ पर तो कोई हार मानने को भी तैयार नहीं है। ये बड़ा ही चिंता का विषय है मेरे लिए, क्योंकि मैं एक पक्षी प्रेमी भी हूँ और मोरों का बहुत बड़ा फ़ैन भी हूँ, क्योंकि ये मोर अधिकतर मेरे ही पार्क में सुबह सुबह का दाना चुगने आते हैं, लेकिन आज ये दिन में ही दोनों लड़ते लड़ते यहाँ तक पहुँचे। इस समय पार्क में भी कोई नहीं है, तो उन्होंने सोचा कि चलो एक खूबसूरत जगह पे ही जो है आज एक ये युद्ध खेला जाए। देखो अभी ये इसके बाद फर्श पे आएँगे, देखो कैसे घूम रहे हैं ये। मतलब ये लड़ाई मेरे को बड़ी इसलिए खूबसूरत लगती है क्योंकि बड़े ही दाव पहुँच के साथ ये वार करते हैं। और धीरे धीरे अपनी चोंच पहले नीचे करते हैं, फिर ऊपर करते हैं और पूंछ को ये अपनी बचाते रहते हैं। यही सबसे बड़ा जो है सोचने का विषय है कि मुझे लगता है अपने भारी पंखों की वजह से ये उस पर अटैक नहीं होने देते, क्योंकि ये इनकी सबसे बड़ी खूबसूरती भी है और इनके पंखों को की वजह से ही मोरनियाँ मोर पर आकर्षित भी होती है, जिससे मोर उसको अपने जाल में फंसाता है और मोरनी गर्भवती भी होती है। वो दृश्य भी बड़ा देखने लायक होता है जब मोरनी के साथ ये मिलन करते हैं। देखो अभी कितना गुस्से में इसने अपना पंख फैलाया। बहुत ही अजीब गरीब तरह की घटना है ये। इनको हर कोई नहीं वॉच करता है, क्योंकि इतना समय आज के समय में किसी के पास नहीं है कि वो इस तरह की चीज़ें अपने मन मस्तिष्क में कोई इंसान लाए। ये फोटोग्राफर ही है या कोई जंगली जीवों को वॉच करता हो, उनके साथ रहता हो, वही इन चीज़ों को कैद कर सकता है। मुझे कैमरे को कंट्रोल करने में काफ़ी दिक्कत हो रही है, क्योंकि काफ़ी समय हो गया है हाथ में रखना और फिर साथ में वॉच भी करना है और ये भी देखना है कि कोई मेरे अगल बगल से कोई ना निकले जिससे मेरा कैमरे का भी फोकस ख़राब हो। लेकिन देखिए अभी भी ये, अभी आप आगे देखोगे जब जंप मार के एक दूसरे पर अटैक करेंगे। और और यहाँ पर अभी कोई चुगने की कोशिश भी नहीं कर रहे हैं। सबसे बड़ी समस्या ये है कि मतलब इनको भूख भी नहीं लग रही है इस टाइम। और ये लड़ाई मेरे से कैमरे से पहले आधे एक घंटे पहले से ही चली आ रही थी, लेकिन जब मैंने देखा कि ये वाकई बड़ा ही दुर्लभ दृश्य है, क्यों ना इसको कैमरे में कैद किया जाए, इसका एंड कैसे हो। ये देखो गुस्से में पंख भी फड़फड़ा रहा है, डराने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सामने वाला डरने को तैयार नहीं है। मतलब देखो ये रुका, ये देखो मतलब दोनों ही अपनी पूंछ बचाने को तैयार हैं, तत्पर हैं। और इस समय पार्क में कोई पक्षी भी नहीं है। ताजुब की बात है कि इनको छुड़ाने वाले वाला तीसरा भी नहीं है, नहीं तो हमने अधिकतर देखा है कि तीसरा मोर भी कभी-कभी छुड़ाने की कोशिश करता है कि मतलब वो चाहता है कि ये लड़ाई ख़त्म होनी चाहिए। देखो कितना खूबसूरत पार्क में ये जो है ये दृश्य चल रहा है।
बहुत ही गजब का दृश्य है। मित्रों, मैं इसको एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री में दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। शायद आप भी कभी इस तरह की चीज़ें देखोगे तो ज़रूर आँखों देखिए आप वॉच कर सकते हो और उसका आनंद ही अलग होता है। मेरा कैमरा भी हिल रहा है और बड़े मुश्किल से मैं कंट्रोल कर रहा हूँ क्योंकि लड़ाई में अंत तक देखना चाहता हूँ। मेरी व्याकुलता भी इसी पर टिकी है कि दो खूबसूरत पक्षी जो जंगल की खूबसूरती को जो है कैद करे हुए हैं और हमारा राष्ट्रीय पक्षी भी है, जिसको हम मतलब जो है गर्व करते हैं उस, इस पक्षी पे। इसको मारना भी जो है बहुत बड़ा अपराध है। अगर कोई इस, इनको मारते हुए या इनको पंख उठाते हुए भी ले जा, ले जाते हुए दिखाई देता है तो उससे भी पूछताछ हो सकती है कि भाई ये पंख तुम्हें कहाँ से मिले, क्योंकि अधिकतर अवैध शिकार इनका जो है पंखों के लिए ही किया जाता है चोरी छिपे, और बाज़ारों में उनकी बड़ी मांग होती है क्योंकि मोर का पंख हर एक शुभ कार्य में यूज होता है। तो इसीलिए और श्री कृष्ण भगवान का भी ये मुकुट पे पंख का जो है मोर पंख का ही टीका है। ये देखिए किस तरह ये जो है अभी भी लड़ ही रहे हैं। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि किस बात पे इनकी इतनी टसन हुई है। ये बड़ा ही सोचने का विषय है। मतलब देखो पाँव इनके कट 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 चलते हैं, मतलब, और जबकि इस टाइम कोई आवाज़ भी नहीं निकाल रही है, मतलब साइलेंट वार कर रहे हैं बिल्कुल अपना। देखो ये देखो, ऐसा दृश्य बहुत मुश्किल से मिलता है देखने में दोस्तों, बहुत ही मुश्किल से मिलता है। देखिए ये ये देखो, अभी आगे की ओर जाएँगे, मतलब ये एक दूसरे पर आक्रमण करके ही जो है दूसरा दांव आजमाते हैं। ये बहुत बढ़िया, आप देखो और अंत तक आप ज़रूर देखिएगा इनकी लड़ाई। मैं पूरी कमेंट्री तो नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मुझे लगता है कि आप देखकर इसका पूरा आनंद लेंगे।
देखिए किस तरह जो है मतलब या तो ये खूबसूरत डांस करते हैं या फिर इस तरह की लड़ाई करते हैं। कोई सोच सकता है कि इतना खूबसूरत पक्षी इतना बढ़िया नृत्य करने नृत्य करके दिखाता है और और जब इनकी लड़ाई होती है तो बड़ी अजीबोगरीब लड़ाई होती है। कुछ समझ में नहीं आता किस बात पे इस इतनी भयंकर लड़ाई हुई है कि मतलब जो है दोनों ही हार मानने को तैयार नहीं है। और बड़े मोर का तो खाना भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है क्योंकि उसको अपने पंखों की देखभाल करने के लिए अच्छी खुराक होनी चाहिए, तभी उन, उनके पंख जल्दी नहीं उतरेंगे। अन्यथा इतने बढ़िया पंखों की चमक रखने के लिए खान पान का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब इनका मोरनियों के साथ संबंध बनाने का समय होता है तो ये खान पान इनका उतना नहीं हो पाता है, जिस कारण मोर जो है बहुत जल्दी अपने पंख खराब कर देता है। ये समय ही इनका बड़ा विकट होता है क्योंकि इस समय ये मोरनियों पर अपना आकर्षण का पूरा ध्यान लगाए होते हैं। देखिए, अब यहाँ पर देखो आप, एक ज़बरदस्त अटैक होगा। मतलब सोच नहीं सकते आप कि क्या मतलब गजब का जो है दृश्य है वो, जिसके लिए मैं कैद करके जो हूँ बैठा था और अब मैं आपको अपने शब्दों के साथ उन लम्हों को बयां कर रहा हूँ। शायद आपको आनंद आए। मेरी आवाज़ उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन जो भी है वो सत्य है। क्या गजब, बहुत ही बढ़िया। लेकिन वो दांव मारने में सफल नहीं हो पाया, सिर्फ अपने को हवा में ही रख पाया वो थोड़ी देर के लिए। नहीं तो बहुत ज़बरदस्त तरीके से दोनों हवा में उड़ते हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से दोनों अपने दोनों पैरों से अटैक करते हैं। वो दृश्य बड़ा ही दुर्लभ होता है। ये देखिए, मतलब इनकी लड़ाई को देखने के लिए आपको कई घंटे बैठना पड़ेगा, तभी आप जो है कोई गणना कर सकते हो कि इसमें किसकी हार हुई, किसकी जीत हुई। आप देखते रहिए, अंत तक ज़रूर देखिए।
कि ये कहाँ तक जो है अपनी लड़ाई को अंजाम तक पहुँचाते हैं। और दोनों ही बराबरी के मोर हैं, इनकी उम्र भी एक ही जैसी लग रही है, क्योंकि अगर कोई युवा मोर होता है तो उसके पंख ज़्यादा लंबे और बड़े नहीं होते। दोनों ही बड़े मोर हैं, इसीलिए ये आपस में जो है पूरी लड़ाई के लिए तैयार हैं, क्योंकि जहाँ उम्र और शरीर एक जैसा हो तो वहाँ सोच भी एक जैसी होती है, जहाँ पर डर नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। देखते रहो आप, और अंत तो इसका बहुत ही लाजवाब होगा, जहाँ पर ये पंख फैलाकर एक दूसरे को डराने की कोशिश करते हैं। वो ज़रूर देखिएगा आप अंत में। वो दृश्य वाकई बड़ा दुर्लभ था, क्योंकि एक मोर अपने पंखों को चढ़ाकर दूसरे को डराने की कोशिश करता है। मुझे भी इस, मैंने सोचा कि ये हम नाचने के लिए शायद तैयार हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सिर्फ उसको डराने के लिए कि उसने देखो ये मतलब इतना गुस्सा है कि पूछो ना बात। सोचने वाली बात है कि मतलब क्या सोच के ये सब देखो ना, मतलब उसने पंखों को बिल्कुल इस टाइम इकट्ठा किए हुए है। ऐसा लगता है कि जैसे पता नहीं क्या करने जा रहे हैं आपस में। मेरा हाथ में कैमरा भी, मैं थक रहा हूँ कैमरे से भी इस टाइम। देखिए देखिए साहब, लाजवाब, मतलब जैसे छिपकली अपने पूंछ से अटैक मारने की कोशिश करती है ना, यहाँ ये पूंछ अपने बचाने की कोशिश करते हैं, पंखों वाली पूंछ जो है, मतलब इनके लिए पंख सबसे प्रिय होते हैं। देखो कुछ समझ में आ रहा है आपको? देखो मतलब अजीबो गरीब लड़ाई है साहब। मतलब सोचने वाली बात है कि ऐसी भी लड़ाई होती है पक्षियों के बीच में।
देखिए, इनको भी देखो, गुस्सा आया उसको, दूसरे वाले को गुस्सा आया इस टाइम। मतलब दांव पता नहीं कौन सा मारना चाहते हैं ये, मैं ये नहीं समझ पाया। बहुत ही अजब गजब का दृश्य है साहब ये। इसके बाद देखिएगा आप जब एक मोर पंख चढ़ाता है। ये देखिए, गुस्से में जो है एक ने पंख खड़े कर दिए हैं और दूसरा भी जो है पंख चढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ये देखो, थोड़े पंख डाउन किए और इसकी खूबसूरती इस टाइम देखने लायक है। अभी अटैक करेगा, इसके बाद ज़बरदस्त अटैक करेगा और दूसरा जो है बच के निकल जाएगा। ये दाव पे आजमाने की पूरी कोशिश कर रहा है इस टाइम। ये देखो, लेकिन वो बच गया, दूर जाके भाग गया। गजब ये हाल है इनका। पता नहीं किस बात पर इससे लड़ाई हो रही है इनके। और दोनों ही खूबसूरत है। अब ये पता नहीं कब तक।